Hello Arya Jr. तो जैसा मने लाश्ट लेक्चर में एक सी ज्यादा लूइस इस्टक्च्चर को हमने बनाया था थैं तो एकसे ज्यादा Lewis.Structure आपके model possible होते है आप उपने ने आपको बता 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 था कि next lecture में हम उससे related कुछ पढ़ेंगे ठीक हो एकसी ज्यादा Lewis.Structure आपके possible होते है तो उसमें हमको कोई ना कोई concept को धूनना पड़ता है कि कोउन से ज्यादा work है कोउन से ज्यादा correct तो एक चीज़ करके आब हम समझते फॉर्मल चार्ज कॉंसेट आप लोलं का देखते ध्यान से समझेंगे फॉर्मल चार्ज कॉंसेट खॉंसेप्ट बात ऑपका काफी एीजी है तो कहो केसे करेंगे प्रवर्मल चाइज को पीस समझेंगे सबसे टोले एक क्रोशन समझते हैं ठीक है ड्रोध लॉस ट्रॉट इस्टॉट्ट्थ इस्टॉट्चर आपको लुस डॉट्ट इस्टॉट्ट्फर में बना सकते हो फिर भी हम एक बार देखते हो कैसे बनाएगे तो इसको किसे solve करेंगे बच्चो solution मैंने आपको बताया है बच्चो ठीके SCN minus का lose dot structure आपको draw करना है सबसे पहला काम क्या होगा बच्चो आपको skeleton draw करना पड़ेगा कैसे होगा lower electronegative element always behave as a central item तो यहाँ पर lower electronegative element कौन सा होगा यहाँ पर carbon और जो small item होगा वो आपका सकते हैं अब SCN minus में इसको में central item किया आओ अब हम बात करते हैं यहाँ पर total valence electron तो आप लोगों को निकालना आता है total valence electron तो sulfur में कितने होते six plus carbon में कितने होते बच्चो four into one और nitrogen में कितने होते five और एक electron आपको यहाँ से आ रहा है तो इसको हम क्या बोलेंगे incoming electron incoming electron अब incoming electron है तो यहाँ पर plus one total कितना होगा बच्चो six four ten और यहाँ पर sixteen electron sixteen electron valence electron आप हम बात करते हैं यहाँ यहाँ पर total electrode required to attain a noble gas configuration तो noble gas के लिए इसके जो nearest होगा इसके नियरिस्ट कुन सा होगा बच्चो और इसके नियरिस्ट नियॉन नियॉन तो जितने भी नियॉन नोगलगेस elements होते हो उसके outermost shell में eight electron होते हैं तो यहाँ पर तीन eta में तो आव्टर मोस शेल के लिए 3 से multiply कर दो eight multiply by three सबके लिए eight होगा बच्चो इसके लिए eight होगा इसके लिए eight होगा सब उपने जेल में eight electron होगा जाते एक तो इसलों मैंने 8 multiply by 3, total कितना होगे 24 electron, now we have to calculate what, यहां से important start होगे total bond electron, total bond electron हम कैसे calculate करेंगे बच्चों, आप लग जानते हो, तो यहां पर आपके total किसे बने होगे बच्चों यहां पर यहां पर 4 bond बने होगे और 4 bond आपके कुन से nature के होगे बच्चों, कोवेलेंट नेचर के, कोवेलेंट नेचर के bond होगे और उसमें थोड़ा बुक आयायनिक bond होगा, अब जो चार bond है, अब इस molecule के में चार bond, चार bond होने की possibility क्या है, possibility, possibility for, formation of, formation of, for bond, मतलब चार bond बनने की possibility क्या है बच्चों, एक तो यह possibility हो जाएगे आपके, ठिके यह पहली possibility, अब यहाँ पर आपके यहाँ पर एक और possibility की यहाँ पर triple bond हो जाए, यहां पर यह हो जाए यह हो गया second possibility अब third possibility क्या होगा बच्चों यहां पर यह इस तरीके से triple bomb यहां आ जाए यह हो गया आपका third possibility अब हम कैसे analysis करेंगे कि possibility तो हमने बता दिया ठीक तीन possibility होने की हम क्या निकालते बच्चों total loan pair electron किसे निकालते बच्चों total balance electron minus total bond electron and total balance electron कितना होगा बच्चों आपके आपके अब देखोँ ध्याद से समझना सबसे पहले लोन प्रात टर्मिनल एकटम पे लगाना हैँ ठीक है तो देखते बच्चों एक ही करके आप में लोन प्वेर के यहां अर्रेंज करता हूँ, सबसे पहले लोन प्वेर आपके टर्मिनल एटम प्र लगाओ, तो देखो, यहां पर में लोन प्वेर लगाता हूँ, अब यहां पर sulfur के दो electron आपके bonding में participate कर चुके, sulfur के दो electron आपके bonding म कर चुक है और यहां पर एक एकस्ट्रा इलेक्ट्रों यह भी ध्यान रखना आपका एक लोन पेर का मतलब इसका मतलब ऐसा ओता है जो बने बताया हुआ था एक एक स्वाल्य कोई बात नहीं ठीक है आप इसको थोड़ा सा ध्यार से समनना जहां पर दो आपके बॉर्णीं कि यहां पर और और कॉंफिगरेशन आगया तो यहां पर यहां पर देख शतूं कि में बाहर से प्रॉस तो इसको हम क्या खरेगे क्रोज से अब देख सकती कितने एक लोट प्रीम यह आपका दूसरा आपका दूसरा दूसरा आपका वस lagi आपका चार अपकिस तरह इसमा के के कोई requirement नहीं होगी है अब देखो यहां पर यहां पर सल्फर की कितने काउंग ने आगे रुच्छो तीन तीन बॉंडिंग में पाटिसिपेट कर चुके और सल्फर के ऊपर रुमेनिंग कितने बचेंगे सल्फर का आउटर मॉशल में छे एलेक्ट्रोन आउटर मॉशल में कित जाएगा और इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिकुरेशन ठीक है और इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिकुरेशन को रिमूव करने करता है थरीका क्या है बच्छो कोडिनेट बॉंड तो यहां पर मैंने यह कोडिनेट बॉंड बना दिया यहां पर इस तरीके से मैंने कोडिनेट बॉंड तो है कितने बंट राड यह बना यह बना तो यहां पर कितने इलेक्त्रों ट्रांसवर के 2, तो तीन बॉन्डिंग में पाटिसिपेट है? तीन बंडिंग में पाटिसिपेट है? तो इसाली चार से बना लीता है, तो इस तरीके से कारगन के भी चार पाटिसिपेट हो गए. ब्ष्टिपेट होए तो वेलेंचेल में पांच तो पांच एक चार और एक आपका आउटरमोस्ट एलेक्ट्रोन है तो यह होगे देखो कितने लोंपेर होगे बच्चों तरीके से धीरे धीरे बनो तो यहां पर यह आ गया अब इस स्ट्रक्चर को समझते हैं सलफर की कितने बांडिंग में पाटिसिपेट हो गए एक बचे कितने पांच बचे कितने प यहां पर इस तरीके से आपका फॉर्म हो जाएगा तो बिदेख सकते हो कि यहां पर टोटल लोंपेर फिर से कितने आगे बच्चों सिक्स आ गए ठीक है को दीरे दीरे अपने आप आ जाएगा बच्चों लेकिन आप एक दो बार इसको जिस तरीके से में बॉल बॉल के करने की कोशिश कर रहा हूं आप भी उस तरीके से बॉल बॉल के करिए तो आपको आ जाएगा अब इसके ऑक्टेट चेक कर लेते हैं इ एक दो तीन चार पांच ची साथ आओ मैंने बता था था ना बॉल पयर इलेक्टवन को बॉन से बिस एकम के लिए विक में करें के लिए रहूंस करें के काली जिस एक दो तीन 2014-07-07 ऑक्टेट complete है अम देखो यहां पर भी यहां पर findet ने दो एलेक्टरोन दिए एक दो थीन चार refresh इसके भी आ्ट इलेक्टरोन कारओं के एक दो एक दो तीन- चार साथ आठाट करते हम एक दो तीन- चार पांच्छे साथ एक हम करते हैं ठीक के लिए ऐ लिए एक पर कते है और साथ एक सबस्त्क्ज यहाँ सक्रक्चर सकते ओ तो रहा तो कâte यहां हम समयदा यहां पर हम क्या हिए यहां पर हम सिंप्ल बोल सकते की कि कि स्वापर मैं लिग देता हूं इस्ट्रक्चर क्यों स्ट्रक्चर में इस्ट्रक्चर वैं क manner सेकेंड एंड थर्ड ओल आर फोलो ओल आर फोलो लुईस डॉट इस्ट्रक्चर इस्ट्रक्चर या फिर लुईस ओक्टेट मॉडल लुईस ओक्टेट एंड देन टॉट ओक्टेट टॉट या फिर लुईस ओक्टेट रूंको फॉलो करणें आप सबसे पर बातर जाहिए आपकी सारी के सारे करें दें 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 वी we have to identify, we have to identify the most suitable structure, the most suitable lois structure of following chemical species, following chemical species, toh mujhe in sabhi in sabhi molecule mein, in sabhi molecule mein sabhi jho suitable structure hai usko humko, usko humko identify karna pade badeega this identification of this, this identification, this identification of, of structure, structure is done by, is done by, done by a formal charge concept, formal charge concept, ye structure ka, ye jho correct structure, mujhe wu, mtl identification nikalne ke liye, mujhe ko koon sa charge concept lena padeega formal charge concept, toh ye toh aap ka tariqa tha ki formal charge concept ka haa se aya, abh yahaan pa toh aap ko structure me nne bana liya hai, abhi mujhe in tino mne se most suitable structure nikalna hai, toh mne kis se nikalun ga formal charge concept se, thik hai, formal charge concept se, abh actually me formal charge aap ka hota kiya hai, usko hum, dhyaan sa seng chen pake aap kya haa se sange jayayayayayanga bae, usko hum, hum. concept ने, formal charge, formal charge actually में क्या होता है बच्चो आपका number of number of electron lost and gain number of electron lost and gain by an atom by an atom by an atom that देख नी when when number of electron lost and gain gain by an atom when when that atom that atoms form from chemical species आप देखो, chemical species बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ atom को electron lost करना पड़ेगा या तो gain करना पड़ेगा, उसी उसी आपके उसी इसकी वाज़े से जो always a formal charge always a always always a integral value ठीक है फॉर्मल चार्ज अल्वेज एंटीग्रल वेल्यू सारे आपके इंटीग्रल वेल्यू होते हैं ठीक है नमबर ओफ लॉष्ट ऑफ एटम आपके नमबर ओफ लॉष्ट ऑफ एलेक्ट्रोड गैन आपके माइनस 1 प्लेस 1 ऐसे में ऐसी होंगे माइनस हाफ कभी नहीं आएगा बच्चो आपलोगा माइनस हाफ कभी बीए फॉर्मल चार्ज आपका आएगा नहीं तो फॉर्मल चार्ज ओल्वेज ए इंटीगल वेल्यू गैन जो कर रहा है और गैन कर रहा है उसी के एक्वल होगा सेकिंड आपका कॉंसेप्ट इसेकिंड आपका चाहा हो दा बच्छो फॉर्मल चार्ज फॉर्मल चार्ज चार्ज और एन्य एटम और एन्य एटम इन्केमिकल एस्पेसिज इन्गेमिकल स्पेसिज इस स्थैसिज रे प्रेजन्ट नहीं हमने चांज क्या इस वे content अगैं क्या आप समझना ठीक है यहां पर आप देखो आप देखो क्या होता है different structure में आपके similar atom हो सकते हैं जैसे SCN में carbon है ठीक है और CO3 to minus में भी carbon है अब इसका मतलब थोड़ी ना कि कि आपका carbon SCN में जो carbon है उसका जो आपका formal charge होगा SCN के अंदर वैसा भी चाल्ज आपका त्री के अंदर आगा इसा नहीं है देखो मैं आपको समझाता हूँ जैसे स्अथी टो माइनस एक रेख से एन है ठीक है एस सी न मना दिया हमने कोई भी एक्टम कालो हो या अलग बात है यहां पर कार्बन पर यहां पर यह आपका वाई होगी यह दोनों सिमिल नहीं होगे मतलब डिफरेंट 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 डिफरें हई प्रणि जे अंदर या तो आपका यह भी हो सकता है या तो आपका यह भी हो सकता है तो आपको इसे हम नहीं कर सकते हैं। तो इसको निकाल के ही देखना पड़ेगा ठीक है तो यह थोड़ा से आप इस्टेटमेंट ध्यान को इंट्रीगल वेल्यू रखता है और फर्मल चार्ज आपका किस ट्याप का इमेजनली चार्ज होता है जो कि आपके टिकर किस इस्टेटमेंट में कुछिन पूछ लेता है सब तो थोड़ा सा इसको थ्यान हो और आगर केमिकल वाले कुछिन आते हो तो वह काesis टॉस होता है अब हम एक ही करके यहाँ पर फॉर्मल चार्ज निकालते कैसे उसका में आपको तरीका बता थाहरू देख लिए आंग खेंगे थोड़ साथ toca stop समझee न समाझना इलेक्ट्रों टोटल वैइलेक्ट्रों की छतोफ मतलत एंटम टोटल्स ओलेरीजी ट्रों सब्सक्राहगे तोटलुंद फोड़ा सिंस अन ISS सबस् Tiए ऑस तो आपको में एक सिंपल ठारीका बताता हूं टोटल वेलेंस उलेक्टों को हम क्या लिख सकते हं अब किसी भी एक्टम के यह वाला मैंने लिखा फीके अब यह दोनो इलेक्ट्रों विसके लिए कांट करेंगे और यह दोनो इलेक्ट्रों अलक कांट करेंगे तो इसका मतलब आपके एक नहीं है अब हम उसको देखते तो lone pair electron में तो कोई दिक्कत नहीं है ठीके प्लस अब यहाँ पर bond pair electron में हमने अगर यह वाले electron को भी count कर लिया तो क्या यह सही है bond pair electron में केवल और केवल इस atom पर कितने assign हो उसको हम calculate करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हो कि यहाँ पर bond pair electron कितने है लेकिन atom पर कितने है एक तो हम यहाँ बहुत सकते है total bond pair electron divide by 2 यह formula आप अगर use करोगे तो आपका आजाएगा ठीक है अगर आपको समझना है तो आप तो इस तरीके से ही समझे तो ज़्यादा बेटर है ठीक है अब इसमें एक चीज़ा रखना है coordinate bond को हम normal bond की तरह ही behave कराएंगे coordinate bond को हम normal bond की तरह ही behave कराएंगे अब question देखते बच्चों एक ताकि आपको समझना है calculate calculate the formal charge formal charge on following following chemical species आपको दिये गए species में आपको क्या करना है formal charge को calculate करना है calculate the formal charge on following chemical species तो देखते एक एक करके की कैसे करेंगे तो सबसे कहला यहाँ पर मैं लिख देता हूँ यहाँ पर सबसे कहला आपको CO2 यह मैंने माल लिया ए ठीक है एसी में आपका 1 कर यह मैंने बनाय था आप लोगों को अभी याद आ गया होगा मैंने इसा कुछ बनाया था ठीक है और एक मैंने आइसा कुछ बनाया था ठीक है यहाँ पर यह गया आपका C यह आपका ABC मैंने क्योres часто वह आपको बाग में बताँगा लेकिन इन सब पर हमको formal charge calculate करना है ठीक है किस तरीके से calculate करेंगे आप लोग से पर समझो रही है formula पर मैं आप लोगों को मेरा तरीका बताओगा formula तो आप कितने time ध्याना होगे लेकिन आप लोग प्रशिश करो फॉर्मुले से भी आपको एक बार बता दूंगा फॉर्मुले में कैसे वेलिव पॉर्ट डाम करनी है बाकी तो आप इस तरीके से समझो अब क्या करो कि यहां पर एक इस एक के लिए निकालना तो बोला बना दिया अब इस एक्टम की कितने एलेक्ट्रों इसक सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर चार इलेक्ट्रों ठीक है और आजू बाजू कितने एक दो तीन तो इस तरीगे से यहां पर चार तो टोटल जीरो अब यहां पर भी आपके दो लोन प्यार है आप इसके लिए करेंगे तो टोटल वैलेंस एलेक्टान शीक्स और इसके आज वाज जो एक दो तीन चार पांच छे तो छे टोटल कितना आ गया बच्चों यहां पर जीरो तो इ इसके लिए कितने सबसे पहले यहां पर जीरो इसके लिए कितने सबसे पहले यहां पर कितना होता है आप देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ एलेक्ट्रों तो मैं जो तरीका बता रहा हूं उस तरीके से आप लोग करेंगे तो सही रहेगा ठीक है यहां पर भी देखो आप फिर से निकालो इसको एक माल लिया ऑक्सिजन के वेलेंशल में कितने हैं तो चार पर आख लोग कितने असाइन है कितने यहां पर आपके एक दो तीन चार चार आसाइन है तो आप इस तरीके से निकालो तो जाड़ा आप लोग को आप लोगे को सही जाए यहां पर कैसे करेंगे देखो यहां पर करने का तारीका टोटल कितने हैं इस तरीक से हमने यहां पर निकाल लिए बच्चो फॉर्मल चार्ज निकाला अभी एक और इग्जामपल दिखते हैं ताकि आपको और भी जितर अच्छे से समझ में आ जाए कुई जाड़ा इंपिकल कॉंसेप्ट नहीं है अभी अभी हमने एक स्ट्रक्चर बनाया था उसी का निकालते हैं ठीक है उसी भी जहाँ पर स्ट्रक्चर ए ठीक है अब यहाँ पर ऐस सी अड को व्याँ चारिक्टू यहाँ पर इस तरीके से आपके स्ट्रीकर था थे ठीक है यह हो गया आपका फिए यह को धी देख सो इसको अच्छे से बना देता हूं ताकि आपको समझ में जाया अत्वाइक को तो सबसे पहले आप क्या करोगे यहां पर इस एकम को राउंड कर दो राउंड करने के बाद सफर के वेलेंशाल में सीक्स एलेक्ट्रों सीक्स माइनस अब आपका कितना हो जाएगा इसके आजबाजू एक दो तो तीन चार पांच छे इलेक्ट्रॉन है, तोतल कि इसके withलेंश car. जो बाजू कि ने, तो इस तरीके से हो गया ठीक है अब यहां पर आपको कोडिने को भी किसकी तरह तरह करता हूं को मांगा बच्छो सिंपल गुन के तरह तो शलफर वैलेंगे में सिक्स अब एक दो में पर आजाईगा जीड़ा इसके लिए की तरह तो नुन्यू ना इन पर पर पांच तो निना न के तो इनकी तो ऑप जो हो, जैसा में तारीखा बता रह वह जेसा करते जाऊ, ठीक fif अब इस पर निकालेंगे पर कितने एंट आप लो डिखंट करें तो यहां पर सेवन एलेक्टोन आसाइज होटकर किसे ट्रूस इयसा वतरूएंट हूट यहांपर प्लस ट्रूस इंद ट्रूस फॉैट। ठीक है seven electron sorry minus one ठीक है इसके उपर कितने आसाइन है एक दो तीन चार तो चार माइनस चार इक्वल टू जीरो अब इसके उपर कितने आसाइन है उसको दख लेते हैं एक दो तीन चार पांच मतलब पांच में से पांच टोटल कितने जीरो इलेक्ट्रॉन आसाइन जीरो इसको फॉर्मल चार्ज हमने हर एक रेटम का फॉर्मल चार्ज निकालना सीख लेते हैं इसमें तो हम इस्टेबिटी चेक करेंगे अब में सैड में आपको एक रेटम का बताता हूं देखो स tadi को इस इसमें इस्टेबिटी का हमको देखना नहीं यह ता स्बॉल संब्सक्राइ Sydini आप देखो यहां पर आपका इस तरीगे से ना हाँ इस तरीके से था एक दो यहां पर एक दो तीन चार यह यह मैंने बनाया था बच्छो मैंने O3 का structure कुछ ऐसा बनाया था बच्छो मैंने O3 का structure तो आप लोग इस पर निकाल सकते हो भी formal choice हर item पर कितना होगा और यह question अक्सर आपके medical में पूछा गया यह question है बच्छो यह काफी easy question पढ़ता है और आपके NCIT में गयोगा अब इसको इसमें इसमें formal 123455 है तो इसके उपर क्या जाएगा प्लस वन इसके उपर कितना आएगा देखो six electron valential में 123456 six electron है जीरो अब देखो कि आप आपसे कैसा question पूछ जाता है xyz तो xyz की value आपसे पूछ लेते हैं कि xyz आपका formal charge है तो xyz की value कितनी होगी respectively minus one plus one और zero यह question आपसे अक्सर पूछ लिया जाता है ठीक है इस तरीके से हम यहाँ पर formal charge और भी item का निकाल सकते हैं जो आपको अक्सर आप समझ में आ गया होगा किस तरीके से formal charge हमको calculate करना है आप लोग तीन चार example करोगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा ठीक है तो अब दोखो यहाँ पर अगर मुझे आप मुझे यहाँ पर सुरी यहाँ पर मैंने इसको रप कर दिया इसको बना देता हूँ आपस यहाँ पर क्या था यहाँ पर आपका oxygen इस तरीके से था ठीक है इसको बना देता हूँ बच्चों में थोड़ा सा ध्यान लखना थोड़ा से आप लोग कुश करो तो यह आपका इस तरीके से था ठीक हुआ है बना देता हूं ताकि मेरे अभी काम आए गए ठीक है यह अभी मिसके बारे में और भी डिस्कस करूंगा तो यह आपका ए culture था और यह आपका कितना था यहां पर एक दो यह आपका कुंसा coordinate bond था आपका इस तरीके से था ठीक है यह मैने बनाया था अब structure आप हम समझदगे कि stability हम के से निकालतेan stability निकालने का तरीका अब दोओ यहां पर which structure which structure structure is more more stable Lewis structure we can find it we can find it by following rule we can find it by following rules we can find out we can find it by following rules so the first point is we can find the work of organic chemistry in your work organic chemistry इसको यहीं स्ट्रोंग कर लिया तो दुनिया को कोड़ी भी आपका अगर आपका फसर आए तो इसका मतलब वहां पर फॉर्मल चार्ड लगा दो आपका कॉश्चन हंडेट परसेंट सोलो जाएगा हंडेट परसेंट दखो फॉर्मल चार्ड एक एसी चाहिए जो आप कहीं प सबसे पहले इस्टिबिटी तो इस्टिबिटी वी हाव तु चेक वी हाव तु चेक कम्प्यूटेश्चन आफ अगर दो च्चेक ऑटट ऑफ चेमीकल स्पीशिश्ज अब आप अपकेट क्यमिकल कर सकते हो ऑटिच सब में अच्टिट कम्प्लिट है ठीक ही केमिकल स्पिसी चिसका उक्टेट इस्टेबल उधै कि क्या क्या होगा इस्टेबल हो जाएगा आप शेरां कि शी जटेबल हो लूइस.structure, stable लूइस.structure, structure, structure have, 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 have तो फॉर्मल चार्ज फॉर्मल चार्ज नियर टू जीरो मतलब किसके जीरो के नियर आप देखो जिसमें फॉर्मल चार्ज आपके जीरो के नियर होगा या फिर जीरो होगा वह आपका क्या हो जाएगा रच्चू वह आपका इस्टीसिज आपका इस्टेबल होगा आप देख तो जिस पर आपको परफेक्टली गीर होगा वह आपका सबसे जगा इस्टेबल तो यहां पर में क्या वह था आपका ज्यादा इस्टेबल होगा इस कंपेर टू बी एंड सी और आप देख सकते हूं कि बी एंड सी में भी फॉर्मल चार्ज एक ऑक्षिजन पर माइनस यहां सब्सक्राइब क्या है कि आपका इस्टेबल हो गया ठीक है अब देखते हैं अब हम आजे सेकंड पॉइंट हमारा क्या है कि कि हम देखो यहां उपर कर अपर अपर और आप देखते इसकं इसनेमे लगते एं बीसी डिया हुआ है अब देखो इसकाको किस-किस में और रही है जहां पर उन और दमना अटाव कौन सा है बच्चो दोनों है तो इन सम्में हम क्या बोल सकते हैं बाइफ फर्स स्टेट्मेंट हमको क्या मिला बच्चो यहां पर यहां पर हमको मिला कि A and C is more stable A and C is more stable as compared to B यह पहला point हमको देखने को मिल गया पहले है second point कि आप देख सेखते हों कि A and C है वा identical वेल्यूज यहां पर N कब पर मैनेस वन है यहां पर S कब पर मैनेस वन है मतलब formal charge की value क्या है identical टीक है तो यहां पर C points हम समझते है बच्चो कि chemical species chemical species chemical species which have which have similar formal charge similar formal charge then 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 we have to decide we have to decide we have to decide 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 stability by stability by by electro negativity अब देखो अब क्या बोलना चारहे higher electro negative element higher electro negative element element can carry element can carry can carry negative charge अब देखो अब देखो अब देखो अब देखो यहां पर आपने समस्टाओ होगा negative formal charge आपका कहाँ सबसे ज्यादा stable होगा तो जैसा कि हम लोग समस्टे हैं यहां पर nitrogen have higher negative value nitrogen की आपका क्या आजाएगा बच्चों यहां पर यहां पर आपका stability order जैसे मैं यहां पर लिखता हूं कि यहां पर मैंने लिखा एक example example के थुरू पहले समझते कि क्या होता है actually statement मैं आपको बताने वाला हूं वह उसको पहले example के थुरू समझते देखो यहां पर मैं CO3 2- का structure बनाता हूं ठीक है आपको इस पर formal charge निकालना है ठीक है आपको इस पर formal charge निकालना है तो एक एक करके formal charge निकालते हैं तो अगर मैं इस पर formal charge निकालोंगा तो कैसे निकालोंगा बच्चो यहां पर valence cell में 6 electron लेकिन यहां पर कितने आसाइन है 7 electron तो इस पर minus 1 यहां पर फर्मल चार्ज में कितने होते हैं बच्छो 6 एलेक्टोन वैलेंशल में और कितने ऐसा हिने देख सकते हैं आप 1,2,3,4,5,6,7 आप कल्कुलेट करना सिखो मेरे साथ आप लग बोला करें लिए तो आपको जल्दी समझ में आएगा ठीक है जहां पर वैलेंशल में 4 ह आपका जीरो यहां पर कितने होते हैं बच्चो बेटा में थोड़ा सा सिंपल भी पूछ सकते थे लेकिन सिंपल पूछने से आपको ज्यादा समझ में नहीं आएगा इसलिए मैं थोड़ा जाने की कोशिश कर रहा हूं आप लग कोशिश करो थोड़ा से काफी आप को तो कितना चार्ज है अप्ली इसके उपर माइन सथ होते इसको पूल्स। समिशन की एकवर में ओता है या फिर sum of all sum of all formal charge सभी formal charge के sum के equal होगा अब देखो यहां पर net अगर formal charge निकालना चाहूं तो इसके लिए net formal charge इसको हम क्या बलेंगे net formal charge भी बोल सकते net formal charge ठीक है net formal charge ठीक है यह भी मैंने बोल दिया आप देखो net formal charge हम कैसे निकालेंगे बच्चो इसका एक oxygen पर माइनस वन दूसरे oxygen पर माइनस वन एक oxygen पर जीरो और एक carbon पर जीरो तो टोटल कितना आ गया माइनस टू और माइनस टू आपका क्या होगा है chemical species पर चार्ज तो यह भी एक concept होता बच्चो थोड़ा सा ध्यान रखो जैसे मैंने अब हम समझते कि मैंने आपको फॉर्मल चार्ज निकलना बता दिया यह concept भी बता आप देखो एक और question करते हैं अब इस बार आपको रूम तो लिखे वे नहीं है आप directly करके देखो आपके इस question को कैसे करेंगे बच्चो देख लेते हैं यहां पर यह मैंने बना दिया जो आपको नहीं आएगा ठीक है यहां पर लॉन पे नहीं आएगा यहां पर आपका इस तरीके से यहां पर यह आपका कोडिनेट बॉंड यह आपका कोडिनेट बॉंड ठीक है तो यहां पर आपका एक दो तीन चार पांच छे साथ ठीक है यह आपका इस तरीके से ठीक है यहां पर इसे कर दिया चलो ठीक है इसको कोडिनेट बॉंड असाइंड नीक है इसको मैंने सिंपल बॉंड असाइंड कर बना दिया एह पर आपको बताने कि और बी में से स्ट्रक्टफर आपका करे में बोथ आर दूने एंट्यूब सब्सक्राइब ये मतलबम एकला याफिंग गईस कई क्लृफिंग गेस उलटे हों तो थोड़ SE से समझना लॉफिंग इसके बारे में आप बहुत जानते हों भी होंगे अच्छे से जानते होंगे आप मैं आपको बता तो इसका फॉर्म चार्ज कैसे कल्कुलेट करें इस इस एक पर वैलेंश में पांच लेक्टरों इसके उपर असाइन कितना है एक दो तीन चार पांच छ प्लस वन इसके उपर कितना है फॉर्म चाइंश इसके उपर वैलेंश टोटरों सिक्स कितने आसाइन है एक दो तीन चार पांच छे 6 थे से मैंश कर दिया तो जी रो है इसके उपर कितना है अशलिक्टर है फोड़ा सा च्टोटा बना रेता हूं मई आ पि accessing कर जो इस करो है आपनों कोशिश करो खुद से निकल जाएगा बच्चों काफी इस है अब इसके उपर देख लेते हैं ठीक है इसके उपर देख लेते तो यहाँ पर आपका कितना होगा देख लेते थोड़ा सा एक दो दी जाब पच्छे ठीक है यहां पर यहां पर कुटने होगा नेटों लिए पांच ठीक है पांच puff माइनस एक दो तीन चारर चार जर्वल यहां पर oxygen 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 में 6 होते हैं 1 दो-3-4 पैंच सहथ साथ नो यहां पर कितने हो ज़ागा माइनस फिर ओब र होना चाहिए तो यहां पर दीजली सर दुह होना चाहिए झाल बढ वी डिश्टिभाइशन को फॉर्म जहां ऑप भी तुपा पर प्लाइष के अपर्च पर प्लैस ओंड नेовор которую आपको पड़ेगा जानते हो इस तरीके से हमने यहां पर फर्मल चाहिस के कॉंसेप्ट को किया है नेक्स लेक्टर में हम इससे रिटेट काफ़ी इड़ामपल करेंगे बच्चों और मैं आपको गदिनेट बोन का एक सिंक्टल कंसेट बताऊंगा कि आप कोडिनेट बोन कहां लगाना है कहां कहां लगाना है आप लोग उसको समझ जाओगे और हाँ एक बार आप लोग अगर रिवीजन नहीं करोगे इसका क्या आपको समझ में नहीं आएगा और फाइनल जो मैं आपको बताना चाहरा हूं फर्मल चार्ज इस फर्मल चार्ज नो मोडलास अफ इस मैवर इसका मतलब क्या होता बैचो जो आपका फर्मल चार्ज है जो आपका फर्मल चार्ज है वह आपका दो से ज्यादा और दो के इकवल नहीं होगा ठीक है अगर दो के इकवल या फिर दो से ज्यादा होता है if this condition दो से कम और दो के एक्वल हाँ दो से कम होगा या फिर एक्वल होगा ठीक है if this condition is यहाँ पर एक simple बता जता हूँ formal charge never be never be equal to 2 and greater than 2 ठीक है अगर यह अगर होता है then unstable हो जाएगा simple यहाँ बने या फिर formal charge never be less than minus 2 and equal to 2 ठीक है यह भी नहीं होगा अगर एसा condition होता है तो then again क्या हो जाएगा unstable structure unstable structure ठीक है unstable structure तो आप लोगों को समझ में आया होगा कि यह वाला जो आपको note डाल के लिख लेना चाहिए बच्चों note डाल के यह वाला point आपको ध्यान से समझ लेना चाहिए जिसमें 2 या 2 से जादा होगा या फिर minus 2 या minus 2 से कम होगा वो आपका stable नहीं होगा तो इस तरीके से हम यहाँ पर formal charge concept को easily समझ सकते है I hope so कि आपको पूरा lecture समझ में आया होगा जो कि काफी easy है काफी conceptual इतना नहीं है और यहां पर अगर आपको किसी भी type का doubt होता है तो you can call me you can whatsapp me ठीक है you can ask me any doubt anytime ठीक है तो इस तरीके से हमने यहाँ पर formal charge को समझ लिया formal charge काफी easy था आप लोगों को समझ में आ गया होगा कहीं बच्चे बनाते यहां पर यह हैं यह अपलाइ कर दे इसा बिलकुल नहीं करना जो में तारीक बताता है यहां रहा है भी धीरे धीरे जब आपका खत्म होने प्सक्राइव तब आपको अपको अपग्यश्न आपक बहुत ज्यादा हो जाएगे और आप आप एजिली समझ जाओगे अभी मैं एक सिक्वेंस में चाँ ला रहा हूं सिक्वेंस के हिसाब से अभी हमारा लूज डोट इस्टक्चर खतम नहीं हुगा भी हमारे खतम नहीं हुगा यह कम से कम एक यह दो लेगा ठीक है उसमें मैं आपको इसके थोड़े से वरियेशन और बताऊंगा इसमें एक्सेप्शन बताऊंगा एक्सेप्शन क्यों आया उसका रीजन भी बताऊंगा तो यहां पर तो आप लोगों को आई हो की समझ में आ करो एक दू बार करो फर्मल चाहिए निकालने की कोशिश करो बीना देखिए अगर आपका आ जाता है या फिर भी नहीं आता तो एक और बार मेक्चर बैखो आप लोगों को हो जाएगा आपको यहां तक अच्छे से समझ में आया होगा सो थैंक्स फॉर वर्चिं झाला के करो दो mappedता है conoी तक काウब को बार में आपके से साथ wax क यहां तक का झाला एंव इकाल को बार कि बार कि दुर वरोगो बार का यहां कापकर टो नहारा आप लोगपकार्टन्स है